कि मुझे हाथ लगाया तो छोड़ दूंगा अगर मेरे परिपार को हाथ लगाया तो गाद डालूंगा एक बार फिर से सुखते हैं आप सभी का साउट मल्टिपलेक्स में आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं साल 2019 की बलोकबास्टर असुरन फिल्म की दस दिल्चस्प बाते जिनें आप सुनकर दंग रह जाओगे और साथ के साथ आपको बताऊँगा इस फिल्म के इंडिड़ वोर्जन के बारे में जो आपको बहुत ही जल देखने को मिलेगा और दोस्तों अभी तक आपने असुरन की चोट सिक वीडियो को एंड तक जरूर देख लीजिए मैं आपके सारे डाउट के लिए कर दूंगा इस फिल्म के इंडिड़ वोर्जन को लेकर तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं आप और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को सेर करें तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस फिल्म के अन्नोन फैक्ट के बारे में बताने से पहले मैं आपको इस फिल्म की स्टोरी के बारे में बताऊंगा दोस्तों खानी यह है कि शिवा स्वामी जो एक किसान है व आपको एक बात देखने पड़ेगी दोस्तों आपको फिल्म की कानी सिंपल लग रही होगी लेकिन इसका एक्जीक्यूजन जबर दस्ते फिल्म को देखकर आप केदी फिल्म से कंपेर करेंगे तो दोस्तों चलिए जानते हैं असुरन फिल्म की 10 दिल्चस्प बाते और इंद जो तमिन नाडू का हिस्सा है यहां पर 40 दलित किसानों को एक जोपड़ी में बंद करके जला दिये थे दोस्तों जिसमें से 16 ओरते, 13 बच्चे और 5 आद्मियों की जान चली गई एसा कहा जाता है कि दोस्तों इस गटना को वहां के जमीनदारों के खेने पर अंजाम दिया गया था बाद में काफी सारी पॉलिटिकल्स पाल्टी ने इस गटना में धकल दिया और इस गटना ने बड़ा रूप ले लिया और असुरन नाम से फिल्म बनाए गई असुरन फिल्म को वेटरी मारन ने डारेक्ट किया था दोस्तों अन्नोन फैक्ट यह है कि वेटरी मारन दन उसके साथ के गई फौर्थ फिल्म है इससे फेले यह दोनों पोला दवन वड़ा चननने और आडू कलाम जैसी मास्टर फिस फिल्म में काम कर चुके हैं दोस्टो इनकी पिछली रिलीज फिलिम थी वड़े चन्ने फिलिम ने बॉक्स ओफिस पर जबर्दस्त कमाई की और बॉक्स ओफिस पर बॉलोगबास्टर बन गई आपने इस फिलिम को गोर्माइन्स तेली फिलिम के ओफिसल यूटूब चैनल पर सेंट्रल चन्ने नाम से देख लिया होगा दोस्टो वड़े चन्ने की सपलता के बाद फिलिम के मेकर्स ने वड़े चन्ने के सिउकल के एनाउसमेंट करी पर इसी वीच दनूस और फिलिम के डारेक्टर को असुरन फिलिम की खानी पसंद आ गई और वड़े चन्ने 2 के पहले असुरन फिलिम को बनाया गया दोस्टो असुरन बॉक्स ओफिस पर बॉलोगबास्टर हुई और इसी के बाद डारेक्टर और एक्टर की जोड़ी लाइम लाइट में आ गई और ओडियन्स की पसंदीता जोड़ी बन गई दोस्टो असुरन फिलिम को मिजुक दिया था एस वी परकास कुमार ने ये तीसरी बार था जब दनुस और डारेक्टर वेटरी मारन के साथ काम किया था इससे पहले वो आडू कलाम और पॉला धवन में इनके साथ काम कर चुके हैं दोस्टो फिल्म का बीजेम जबरदस्ते जिसकी वज़े से फिल्म का मज़ा तस्गुना बढ़ जाता है फिल्म में दनुस के अपोजिट में मंजु वारियर को फिमेल लीड रोल के लिए कस्ट किया गया था मंजु वारियर मलयालम इंडेस्टी की टेलेंटेट एक्टर्स हैं जो कि लूसी पर ओडियान, विलन और रानी पदमनी में नजर आचुकी हैं और मरककर में नजर आएंगी दोस्तो असुरन फिल्म से मंजु वारियर ने तमिल इंडेस्टी में अपना डेब्यू किया फिल्म का प्रोडक्शन 26 जनवरी 2019 को शुरू हुआ, उस समय ऐसे रूमर्स चल रहे थे कि दनुस इस फिल्म में बाप और बैटे के रॉल में नजर आने वाले हैं लेकिन रिलीज के दोरान असुरन फिल्म में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, और ये सारे रूमर्स दन उसकी पैटास फिल्म के लिए सही साबित रहे थे असुरन फिल्म को गांधी जेंती, यानि 2 अटुमबर 2019 को रिलीज किया जाने वाला था पर मल्टी स्टार साहरा नर्शिम मा रेडी भी 2 अटुमबर को रिलीज हो रही थी, जो की बिग बजट की फिल्म थी इसलिए फिल्म की रिलीज डेट को दो दिन आगे बड़ा दिया था, और फाइनली इस फिल्म को 4 अटुमबर को रिलीज करवाय गया आपकी जानकारी के लिए बता दू, रित्टिक रोशन और टैगर स्रोब की वार फिल्म को भी 2 अटुमबर के दिन रिलीज किया गया था और वहीं गोपी चन्दगी चानक को 5 अटुमबर के दिन रिलीज किया गया दोस्तो इन सब के बीच इस फिल्म ने बॉक्स ओपिस पर जबरदस्त कमाई की और बलोगबास्टर का टेक आसिल किया दोस्तो असुरन फिल्म के डिजिटल और सेटलेट राइट्स बड़ी रकम में बिके और इस फिल्म के रिमेक की करने की होड़ी सी लग गई दोस्तो इसी साल गर्मी के दिनों में टेलगू रिमेक आएगा जिसे वेंकेटेस सर्क के साथ बनाया जा रहा है फिल्म का नाम है नरप्पा और दोस्तो असुरन फिल्म को बोली बुड में रिमेक बनाने का रूमर है ये तो आपको पता ही होगा बोलिवूड में किस तरह का रिमेक बनाया जाता है दोस्तो जाने माने कॉमीडियन करूनास के बेटे केन करूनास इस फिल्म में धनुस के बेटे के रोल में नजर आए केन करूनास को इस फिल्म के लिए Behind of the Year का Behind Woods God Medal और GC ने अवर्ट्स भी मिला दोस्तों उसी साल के लगबग बड़े अवर्ट्स इसी फिल्म को मिले इस फिल्म को 22 अवर्ट्स के लिए नोमिनेट किया गया था जिसमें से इस फिल्म ने 21 अवर्ट्स को जीता इन अवर्ट्स में Best Actor Actors और Best Director जैसे अवर्ट्स सामिले अब बात करेंगे हिंडी डप और जन की दोस्तों फिल्म के हिंडी डबिंग राइट्स गौर्ड माइन्स टेली फिल्म के पास है उन्होंने Completely डप भी करवा दिया गया और अभी कुछ दिनों पहले ही गौर्ड माइन्स ने अपने डिंचक टिवी चैनल पर हिंडी डप वाला Coming Soon प्रोमो आउट किया था पर दोस्तों अभी तक इस फिल्म का सेंसर सेटिपेकेशन बाकी है पर बाद में अपडेट आती है कि अभी इस फिल्म को 6 फरवरी के दिन पर एमर किया जाएगा और यह सारी अपडेट बिल्कुल फैट है दोस्तों रियल बात यह है कि अभी इस फिल्म की ओपीशली रिली डेट नहीं आई क्योंकि सेंसर सेटिपेकेशन कंप्लीट नहीं हुआ और दोस्तों असुर्ण फिल्म डिंचाक टीवी चैनल पर अभी भी कमिंट सून पर है दोस्तों जैसे ही खनपरम अपडेट आएगे हम आपको जरूर बताएंगे यह तक का था चोट असा वीडियो आयोप आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आये तो लाइक करें कमेंट करें सेर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तक तक के लिए जये